मैं भारत को भारतियता की माननिता के आधार पर शेसे ख़ड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ अब एक दो बात और माताओं से कह दिये हो ये कि आप जो तेल खाती है न तेल तेल के बारे में आईरुवेद ये कहता है कि वात के सभी रोगों को संतुलित रखने के लिए तेल पित के सभी रोगों को संतुलित रखने के लिए देशी घी और कफ के सभी रोगों को संतुलित रखने के लिए शहर ये तीन चीजों का सेवन अतियावश्यक फिर से सुनी, वात के रोगों को ठीक रखने के लिए ते, पित के रोगों को ठीक रखने के लिए देशी घी, और कफ के रोगों को ठीक रखने के लिए शहद, अब शहद ना मिले तो उसकी जगे गुड़ लिख लो, गुड़, तो कफ ठीक रहे तो इसके लिए गुड़ खा पित्थीक रहे इसके लिए देशीघीखा बात ठीक रहे इसके लिए अब तेल कौन सा खाना ये मुझे बता हमारे घर में तेल निकाली के लिए अगर मशीन है अगर नहीं गाव गाओं में जो गाणी चलती है उस पर निकाला हुआ तेल सबसे अच्छा ये बाजार से डिपबे वाला तेल लाते है ये जहर बाजार में जो तेल मिलता है ज़सको अम्रेजी में डबल रिफाइंड तेल कहते हैं ट्रिपल रिफाइंड तेल कहते हैं तेल को रिफाइंड करने में जो केमिकल मिलाए जाते हैं वो केमिकल जहर है इसलिए ये डबे वाला तेल आप मत खाए आप तो गानी में तेल निकलवाना सरसो का हो, ती का हो, नारियल का हो ताजा तेल निकलवाके खाना फिर लोग कहते हैं कि वो तेल गाड़ा होता है, तेल तो गाड़ा ही अच्छा होता है, क्योंकि तेल जितना गाड़ा होगा, उतना उसका प्रोटीन कंटेंट जाता होगा, और तेल खाया जाता है प्रोटीन के लिए, और अगर उसका गाड़ापन निकाल दे तो प्रोटीन जादा खतरणा है। आज कल सबसे जादा हुरूं रहां हो रहे हैं, यह बाजार वाले तेल खाने से हुझो इसलिए आप बाजार का तेêm का यह गानी पैल निकन वा एक्राश वो सर्सों का तेल हो तेल क Congressman नारियल का तेल हो या कोई दूसरा तेल आप खाते हो मुंफली का तेल हो या कोई भी तेल हो लेकिन घानी में निकलवाया हुआ तेल खानी और दूसरा माताओं को निवेदन है डालडा कभी मतला ना दुनिया में महा सप्त्या नाशी कोई एक चीज है तो ये डालडा है इसने सबसे जादा बरबादी लाई है भारत के गाउं काउं थोड़ा सस्ता है लेकिन जहर पे जहर है डालडा का मैंने परिक्षन कराया था 23 जहर है अकेले डालडा ये कभी मतला तो आप बोलोगे घर में कोई पूड़ी पूड़ी बनानी है तेल में भले बना लेना डालडा में कभी मतला सर्जों के तेल में पूड़ी बनाओ बहुत अच्छी बनती है और मेरी माताई बात मान लें तिल के तेल की पूड़ी तो इतनी स्वाद होती है जो किसी में नहीं बनते है, एक तो नरम बहुत रहती है, और एकदम फूल के आती है, तिल के तेल की फूल, और सबसे ज़्यादा शरीर के लिए दुरुस्त है, तिल का तेल का माने ही तिल है, तिल मैंसे ही तेल शब्द बना, तो आप तेल में पूरी बना लेना, तेल में कच शादी ब्याब बाराँ थो, तो उसमें भी ढालडा मतला है, चोगी जो अपने लिए जहर है, वो सब के लिए जहर, तेल में ही बनाना, घर में भी, अगर जैसे शादी ब्याब बरात है, तिरी के तेल में पूड़ी कचोड़ी मना के खिलाव बहुत बढ़िया लोग वागा करें गया इतनी स्वाद बनती है और वो स्वाद खाने में आता है तो डालडा बन कर देना तिरीका देल सरसों का तेंगो अर तीसरा मैंने कहा कि कभी भी घी खाना देशी डालडा वाला घी कभी खाना अब देशी गी गायका मिले तो सबसे अच्छा नहीं तो बहस का भी चलेगा लेकिन देशी गी और तीसरा और आखरी में हम बताया गुड़ खाना गुड़ शेहद मिले तो सबसे अच्छा शेहद खाने का तरीका है दूद में ला लेके गुल्गुने दूद में या ठेंडे द झाल पाताइ